सब्सक्राइब करने के बाद घंटा बचाएं ताकि आप दूसरा अपडेट घंटा भी मिसना कर पाएं नमस्कार दोस्तों अमित बात कर रहा हूं दोस्तों आज मैं आपको यहां पर बताने जा रहा हूं कि आप किसी भी मेसेज में अपना mobile number, name, whatsapp number, edit कैसे करें और बहुत ही आसानी से आप edit कर पाएंगे जो भी हमारे नए साथ ही यहां पर join होते हें तो वो अपना mobile number वगरा message में edit नहीं कर पाते हैं तो उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं और वो भी आसानी से अपना number वगरा edit कर पाएंगे तो अभी मैं आपको वीडियो बना के दिखा दे रहा हूँ और आप अच्छे से यहाँ पर कर पाओगे जैसे कि दोस्तों अभी मान के चलते हैं हमें इस मैसेज में अपना जो है जो इस्पॉंसर आइड़े और अपना वैट्ट्सप नमबर एड़िट करना है तो क्या करना है दोस्तों हमें इस मैसेज को कॉपी कर लेना है या तो आपको जब भी इस मैसेज को किलिक करोगा अगर किसी और ने बेजा हुआ है यह मैसेज तो आपको इस मैसेज को सेलेक्ट करना है सेलेक्ट करने के बाद आपको डिलीट के राइट एंड पे डिलीट के राइट एंड copy का मार्क होगा उस पर क्लिक करना है आपका message copy हो जाएगा नहीं तो आप option से जाओगे option में copy का यह दिखाई दे रहा है आपको इसमें copy का यह जो है option यहां से इसको copy कर लोगे तो message को copy कर लेना है यह देखो message copy हो गया है अब इस message को क्या गरना है आपको यह type ए message वाली जो जगह है यहाँ पे आपको यह अपनी उंगली को press करके रखना है इसी खाली जगह पे जहां पे message आपका type होता है तो यह paste लिख के आता है अब आपको paste पे click करना है और जैसे ही चाहे number change करिए चाहे आप name change करिए यहां से आप number name बगएरा कुछ भी change कर सकते हो एक्स वाई जैड वगरा यह देखो मैं कुछ भी कर सकता हूँ यहां से मैं कुछ भी यहां पे अब यहां पे मैं डाल सकता हूँ ठीक है यहां पर तो आप अपना नमबर यहां से एड़िट कर पाओगे अपना नेम सारी चीज़ें आप एड़िट कर पाओगे और आपको जो डाल देना है ठीक है जो आपका social ad word वाले जो number है रिस्टर वो नमबर डालना है और वही link आपका link बन जाएगा जो भी उस link से क्लिक करेगा वो आपके down में join होगा ठीक है जो भी उस link पे click करें करेगा वो के डाउन में जोई होगा, तो इस तरीके से ये मेसेज आप add it कर पाओगे, और इसे send कर सकते हो, send करने के बाद आप किसी को भी ये दे सकते हो और फिर इसे आप कहीँ पे भी भेज सकते हो, तो ये तो हो इसे अआप का message add it कैसे करना होता है, और और भी बहुत सारी जानकारी जो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेंगे तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बैल आइकोन को किलिक करना ना भूलें जिससे के आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए ओके दोस्तों थैंक्यू